15 फरवरी से लेकर 11 मार्च तक वरसब रासी के स्वामी शुक्र उच्चस्त अवस्थाओं में रहेंगे यानि कि मीद रासी में रहेंगे तो यह टाइम में वरसब रासी वाले जातकों को उन्नति के विशेश अवसर प्राप्त होंगे जैसे कि पूर्व की योजनाई सफल होंगी गवर्मेंट जोब के योग बनेंगे विदेश स्यात्रा विदेश से धन प्राप्ति के योग विदेश में व्यापार करना चाहते हैं तो उसमें निश्चित रूप से सफलता मिलेगी जो लोग फिल्म लाइन में एक्टिंग लाइन में आगे बढ़ना चाहते हैं उनको विशेश सफलताओं के योग बनेंगे रुका हुआ धन वापिस आएगा और भी कुछ गंभीर जानकारी दूँगा कुछ एक सटिक हुपाय आपको बताओंगा इस टाइम पिरियड में जो आपको करना है लेकिन उसे पहले मैं आपको बता दू जो तिस के दुआरा अपनी समस्त प्रकार की समश्चाओं के समधान के लिए अच्छी स्रेणी के राशी रतन खरीदने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं मेरा फोन नंबर, मेरा वोटस अप नंबर आप स्क्रीन पर देखी रहे हैं तो चलिए साथियों विसे में आगे बढ़ता है रासी स्वामी शुक्र के उच्छस्त होने से अचानक से आपको तरक्की देखने को मिलेगी चारो दिशाओं से आपके व्यापार में बहुत बढ़िया उच्छा लाएगा अब उपाय की बात कर लेते हैं इस टाइम को और बहतर बनाने के लिए आपको कन्या पूजन, देवी के बीजमंत्र की उपासना देवी के सिद्धिस्थान की यात्रा किसी विद्धिस्थान की और शुक्रवार का व्रत अवश्य करना चाहिए साथियों देवी की उपासना करने से शुक्र ग्रह अती प्रबल होकर अपना संपूरन फल परदान करने में सक्सम हो जाता है तो आपके राशी के स्वामी उच्चस्त रहेंगे इसका लब ले काम ना करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी वीडियो को लाइक करें सेयर करें और चाइनल को करें सबस्क्राइब नमस्कार